धर्म एक गंभीर विषय है। धार्मिकता सहज हो सकती है, पर उसे कूल ना बना दिया जाए। मंदिर पूजा के स्थल होते हैं, वहां बियर पीकर जिप लाइनिंग करने की छूट नहीं होनी चाहिए। सरकारों के लिए मंदिर एक सुलभ स्थल बनते जा रहे हैं पैसे कमाने के, टेंडर बांटने के, और उसमें धर्मावलंबियों की धार्मिकता, उनके स्वघोषित कष्ट, ईश्वर तक पहुंचने का भावनात्मक श्रम आदि ये सब पीछे रह जाते हैं। जैन एक अति अल्पसंख्यक समुदाय है, उनके नियम कठोर हैं, पर वह समुदाय उसे ही जीवन ध्येय मानकर चलता है। उन्होंने सरकार से नहीं कहा कि हमारे तीर्थंकरों के मोक्ष स्थल की राह बहुत कठिन है, हे ईसाई सोरेन जी उस राह पर हमारी मर्सिडीज चढ़वा दो। वो आपसे पूछने नहीं गए। आप सरकार हैं तो आप उसे eco-tourism के नाम पर विकसित करने की आड़ में अपने लोगों को कार पार्किंग का टेंडर, सड़क का टेंडर, रेलिंग का टेंडर, रोपवे का टेंडर, एडवेंचर स्पोर्ट्स का टेंडर और तमाम तरह के टेंडर बांटकर मंदिर के रास्ते को माल रोड बनाना चाह रहे हैं और मंदिर को किसी महानगर का मॉल जहां किशोर और वयस्क लड़के लड़कियां गले में बाहें डालें सेल्फी ले, अश्लील गीत बजाकर नाचते हुए इंस्टा के रील्स बनाए। आपको इससे रेवेन्यू मिलेगा और जैन समाज अपना एक वैसा तीर्थ इन बेहुदे हुड़दंगी युवाओं के बियर कैंस और सेल्फी पॉइंट के बीच गंवा देगा जहां उनके 24 में से 20 तीर्थंकरों को निर्वाण प्राप्त हुआ था। पैसा कमाना है तो उद्योग लगाओ, जो उद्योग हैं ऑलरेडी उनको विस्तार दो, बाहर से पैसे निवेश करवाओ। जैन समाज के लोग कम हैं पर वो हमारे अपने हैं, हम सदैव उनके हितों के लिए बिना किसी शर्त के खड़े रहेंगे। हेमंत सोरेन जिस पहाड़ को मॉल बनाना चाहता है उसकी अनुमति क्या उसने जैन समाज से ली? क्या आपको किसी जैन सेवा दल ने या ऐसे समूह ने कहा कि वहां जाना बड़ा दुष्कर है, कष्टप्रद है? फिर आप किसके लिए बनवा रहे हैं? हिंदुओं ने सरकारों की नौटंकी देखी है कि धामों को एक्सेसिबल बनाने के चक्कर में इतना एक्सेसिबल बना दिया कि वहां लोग वीकेंड बिताने जाने लगे। क्या मंदिर वीकेंड की पार्टी के स्थल है? क्या सरकारों के लिए धार्मिक स्थल पर्यटन के उद्यम मात्र हैं? उनकी धार्मिकता वाला हिस्सा क्या इनकी सोच के लघुवृत्त में नहीं आता? क्या हमारे पुरखों को यह नहीं पता था कि केदारनाथ और बद्रीनाथ जाने में लोगों को समस्या होगी? फिर भी कई बड़े धाम ऐसे दुरूह स्थलों पर क्यों बनाए गए? या फिर ऐसा भी तो नहीं है कि एक भी बड़ा धाम मैदानी क्षेत्र में नहीं है। कुछ मंदिर सहज प्राप्य हैं, कुछ दुर्गम हैं, उनके कुछ कारण रहे होंगे। हर जगह को कॉरिडोर और हाईवे से जोड़ना मानवीय घमंड का द्योतक है कि हम करेंगे क्योंकि हम कर सकते हैं। पैसा ही जब केंद्र बिंदु बन जाता है तो आपको सम्मेद शिखर जी की पवित्रता से कोई लेना देना नहीं होता। वह आपके राजकोष में स्वर्ण मुद्राओं की खनक बढ़ाने का एक और माध्यम बन जाता है।
आज के इस वीडियो में हम इस पूरे आंदोलन पर एक विस्तृत विश्लेषण करेंगे, जहां हम देखेंगे कि यह विषय है क्या, जैन समाज इसका विरोध क्यों कर रहा है, मंदिरों की धार्मिकता पर उसका पर्यटन स्थल होना कैसे हावी होता जा रहा है, सुविधाओं के नाम पर पियक्कड़ों की वीकेंड की रंगीन शाम के लिए एक और जगह क्यों तैयार की जा रही है और क्यों हमें इसका मुखर विरोध करना ही होगा। अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसे विषयों पर वीडियो बनाते रहें तो हमारा सहयोग करें, वीडियो को अधिकाधिक लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए आरंभ करते हैं। आखिर ये पारसनाथ और सम्मेद शिखर जी की कहानी क्या है? जो जैनियों का यह वह क्षेत्र है जहां इनके 24 में से 20 तीर्थंकरों को मोक्ष की प्राप्ति हुई थी, तो मोक्ष स्थल है और जैन धर्म के धर्मावलंबियों के लिए, श्रद्धालुओं के लिए उनका वन ऑफ द हाईएस्ट, मतलब सबसे पवित्रतम स्थलों में से एक माना जाता है। ये गिरिडीह के जंगलों में है, वहाँ पारसनाथ की पहाड़ी है, उस पर यह मंदिर स्थित है। क्या हुआ कि 2019 में एक गैजेट सरकार निकालती है झारखंड की कि इसे जो है एक eco-tourism का क्षेत्र में हम डेवलप करेंगे। इसके बाद क्या हुआ कि 2019 से अभी तक इस पर कोई अधिक चर्चा नहीं हो रही थी, लेकिन 7-8 दिन पहले अचानक से इस पर एक मूव जो है सोरेन की सरकार ने कहा कि अब हम इस पे जो है काम करने जा रहे हैं। और तब जब जैनियों को पता चला कि इस तरह से सरकार उनके मंदिर को एक पर्यटन स्थल में बदलने जा रही है, तब उन्होंने कर्नाटक में, झारखंड में, उड़ीसा में, गुजरात में, राजस्थान में अलग-अलग जगहों पर इसके विरोध में प्रदर्शन किया कि सरकार का यह मूव जो है यह गलत है और यह जैन समाज की अनुमति से नहीं किया जा रहा है और हमसे न पूछा गया। और एक तरह से जब आप इस तरह के स्टेटमेंट्स देते हैं और इस तरह के नोटिफिकेशंस निकालते हैं तो आपको सारे स्टेक होल्डर्स को साथ लेना चाहिए था कि अगर जैनियों का वहाँ पे स्थल है तो क्या आपने उनसे पूछा, तो वो पूछा नहीं गया। तो इस कारण से जैन समाज में एक रोष है कि हमारे मंदिर के लिए तुम कुछ करना चाह रहे हो और वो हमारे मंदिरों की पवित्रता को भंग करने के लिए है, उससे मंदिर को कोई लाभ नहीं पहुंचने वाला है। जैन जो लोग जा रहे थे उन्होंने कभी कंप्लेन नहीं किया कि भाई हमारा, हमें पहाड़ पर जो 27 किलोमीटर का ट्रैक है उस पर चढ़ने में हमें बड़ी बड़ी समस्या हो रही है, इसलिए जो है उसको मोटरेबल रोड बना दो, वहाँ होटल खोल दो, वहाँ पे तमाम तरह के जो पब्लिक कन्वीनियंस है, सुविधाएं, जन सुविधाओं के, के लिए जो है तुम अलग-अलग जगह पे अलग-अलग बिल्डिंग्स बना दो, किसी ने नहीं कहा और इस कारण से उसका विरोध हो रहा है। तो ये मूल कहानी है।
अब क्या है कि ये जो मास्टर प्लान्स इस तरह के बनते हैं, उसमें सदैव ही देखा गया है कि सरकारों का उद्देश्य उससे कुछ अर्न करने का रहता है या फिर उस क्षेत्र की इकोनॉमी जो होती है, जो लोकल स्थानीय अर्थव्यवस्था जो होती है, उसको बूस्ट देना चाहते हैं, टूरिज़्म को बढ़ाना चाहते हैं। और टूरिज़्म जब बढ़ेगा तो वहाँ होटल खुलेंगे, वहाँ पे मॉल खुलेंगे, बाज़ार डेवलप होगा, खाने पीने की जगहें होंगी, वहाँ पे रिसॉर्ट्स खुल सकते हैं और उसको एक सुविधाजनक तरीके से किया जाएगा। अब प्रश्न यह आता है कि क्या हर मंदिर या हर उपासना स्थल इसी लाइन पर डेवलप होना चाहिए क्या? मान लीजिए कि अब सबसे अच्छा एग्जाम्पल है उज्जैन का महाकाल कॉरिडोर और फिर काशी का कॉरिडोर। ये सब मैदानी क्षेत्रों के जगह है, मंदिर है। काशी में कॉरिडोर की आवश्यकता थी क्योंकि मुख्य मंदिर जो है, पंडा समाज के जो घर थे पाँच पाँच फ्लोर के, उसके बीच में खो गया था। जो श्रद्धालु जाते थे उनको बहुत लंबी लाइन और सकड़ी गलियों में लाइन लगनी, लगानी पड़ती थी। और यह डिमांड था कि इसको थोड़ा सा और बढ़िया बनाया जाए, उसको ब्रीदिंग स्पेस दिया जाए। यह नहीं कहा गया कि नहीं वो एक पहाड़ी पे कहीं पे है तो पहाड़ काट के सुरंग बना के या कुछ उस तरह से बना दो। जहाँ जहाँ उस तरह की व्यवस्थाएं हुई हैं वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा प्रसन्न नहीं है और ख़ास करके वो श्रद्धालु प्रसन्न नहीं है, क्योंकि जो ही आप इस तरह का कार्य करते हो, और सबसे अच्छा उदाहरण है उत्तराखंड, वहाँ पे केदारनाथ को ये सबको इतना ज़्यादा एक्सेसिबल बना दिया गया है कि हरियाणा से, चंडीगढ़ से, यूपी से, दिल्ली से वीकेंड के लिए लोग चार पाँच घंटे की ड्राइव करते हुए और आराम से निकल जाते हैं वहाँ पे। और वहाँ जब जाते हैं तो रास्ते में तमाम तरह का कूड़ा, मानसिक कूड़ा भी फेंकते हुए जाते हैं। मानसिक कूड़ा की ये मेरे सामने हुआ है, मेरे सामने हुआ है कि हरियाणा नंबर प्लेट की गाड़ी, और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जितने हरियाणा की गाड़ियाँ हैं सब वैसी हैं, सनरूफ खोल करके चार पांच लड़के, और सनरूफ से एक बंदा जो है निकला हुआ था, वो लड़कियों पर उल्टी सीधी टिप्पणी करते हुए, हाथ में बियर की बोतल लेते हुए, हाई स्पीड से चलाते हुए हमारे सामने एक सहस्त्रधारा रोड है देहरादून में, वहाँ से निकल रहा था। और ये इक्के दुक्के उदाहरण नहीं है, कई उदाहरण ऐसे हैं। तो जब इस तरह की चीज़ें होती हैं तब कोई भी समाज जो अपने किसी भी क्षेत्र को पवित्र मानते हैं और वहाँ चाहते हैं कि, और वहाँ जाने का उद्देश्य ही उनका होता है कि हम अपने आप पर कष्ट लेकर, कष्ट क्यों लेते हैं? कष्ट लेने की अवधारणा हिंदुओं में है। कष्ट इसलिए लेते हैं, उन्हें लगता है कि हमने जो भी पाप किए हैं या हमसे जो भूल हो गई है, हमसे जो जीवन में त्रुटियां हुई हैं, उसके लिए एक तरह से आप प्रायश्चित करते हैं। तो वही कष्ट जो हम मान लीजिए कि अब तो जा रहे हैं ना, जम्मू में जो कटरा है वैष्णो देवी मंदिर, हेलीकॉप्टर से लोग जाते हैं, क्या मतलब है उसका? वो तो फिर पूर्णतः टूरिज्म ही हो गया ना, उसकी धार्मिकता तो रही नहीं। मंदिर के दो उद्देश्य बना दिए गए भारत में। एक है धर्म के जो धर्मावलंबी हैं, श्रद्धालु हैं, भक्त हैं, उनके लिए उनका पर्पस अलग है, उनको जाना है, मंत्र पढ़ना है, अर्घ देना है, अंजलियां देनी है, उपासना करना है, जो भी साधना करनी है, जहाँ भी बैठ के जो भी करना है, या पंडित के माध्यम से, पंडित जी के माध्यम से वहाँ पे पुष्प चढ़ाना हो, जल चढ़ाना हो, जो भी हो, ये सारे कार्य होते हैं। और एक होता है कि बेबी चलो ना घूम के आते हैं, और वहां जाते हैं तो ये निब्बा निब्बी बन के ऐसा गंद मचाए हुए हैं इन जगहों पे जाके कि श्रद्धालु वहां जाना छोड़ देते हैं। उन्हें लगता है कि यार कहाँ जा रहे हैं हम, केदारनाथ, रास्ते में बियर की बोतलें, आप जिस गाड़ी में शेयरिंग व्हीकल में बैठ के जाओगे चार लौंडे होंगे उसमें, वो बियर पीते रहते हैं, दारू पीते रहते हैं। उनका मुख्य उद्देश्य होता है कि वो केदारनाथ मंदिर नहीं है, केदारनाथ धाम नहीं है, वो हो गया आपको वीकेंड गेट अवे स्पॉट। हम बर्फ देखने जा रहे हैं, जैसे वो हिल स्टेशन हो गया, लैंसडाउन हो गया, कि वहां पे चलो यार धर्मशाला चलो, वहां कसौल का गांजा मिलता है वो पिया जाएगा। आपने धार्मिकता को, शिव जी जो सबसे सात्विक देवता है, उनको आपने एसोसिएट कर दिया, गांजा पिएंगे शिव जी के नाम पे, शिव जी के नाम पे हम जो है बियर पिएंगे, दारू पिएंगे। क्यों भाई? क्योंकि उसका उसी तरह तुम पैदा ही हुए उस तरह के परिवार में जहां तुम्हें कोई बताने वाला नहीं है कि शिव जी से सात्विक और कोई देवता ही नहीं है। खैर ये ये मैं फिर अलग चला जाऊंगा। तो मेरे कहने का तात्पर्य यह है कि मंदिरों की धार्मिकता केंद्र बिंदु होनी चाहिए, ना कि उसका पर्यटन स्थल बनना। यही कारण है कि जैन धर्मावलंबी जो है सम्मेद शिखर जी को लेके वो थोड़े विचलित हैं। उनमें यह शंका है कि सरकार जो पहले कर रही है, जहां जहां कॉरिडोर बन रहा है या जहां हाईवे से जोड़ा जा रहा है ऐसे दुर्गम दुरूह स्थलों को, वैसा ही हमारे यहाँ भी ना हो जाए। जैन थोड़े से इसलिए भी विचलित हैं क्योंकि हिंदुओं में तो फिर भी एक थोड़ी सी आप कह सकते हैं कि स्वीकार्यता है कि हर तरह के लोग जाते हैं और उसका एक कोडिफाइड तरीका नहीं है। नॉर्थ इंडिया अलग तरह से उपासना करता है, साउथ में अलग तरह से उपासना होती है, भक्त अलग तरह से जाते हैं, साधक अलग तरह से जाते हैं, पंडित जी जो होंगे वो अलग तरह से जाएंगे, जिसको थोड़ी बहुत धर्म का उनको ज्ञान है वो अलग तरह से अप्रोच करते हैं, लेकिन जाते सब हैं। जैन लोगों में कुछ कोड है, कुछ नियम है उनके, और वो नियम से दाहिने बाएं नहीं हट सकते।
तो वो जब चलेंगे पारसनाथ पहाड़ियों की तरफ जहां पे उनका मंदिर है, और रास्ते में आपने इतने डिस्ट्रैक्शंस क्रिएट कर दिए जो पहले एकदम से बंद था कि शांति से, एक भाव से, एक लक्ष्य लेकर अपने देवताओं से, अपने तीर्थंकरों से, मुनियों के, के पास या जो भी उनके दार्शनिक हुए हैं, ऋषि हुए हैं, उन तक पहुंचने के लिए या कुछ नहीं शांति पाने के लिए जब वो चलते हैं, कष्ट लेते हुए चलते हैं, उन दुरूह दुर्गम दुष्कर मार्गों पर चलते हैं, तो उनका एक लक्ष्य होता है, एक पर्पस होता है कि हम क्यों जा रहे हैं। और आप क्या कर रहे हैं, वहाँ eco-tourism के नाम पे जिप लाइनिंग हो रही है, वहाँ पे बंजी जंपिंग हो रहा है, उसको आपने रंगारंग माहौल जो है एकदम कार्यक्रम कि मिस बिजली का डांस देखिए, आ रही है आपके शहर में मिस बिजली, ये आप बना रहे हैं। आप देखिए दोनों में कितना कॉन्ट्रास्ट है। एक पवित्रतम स्थल जितना सात्विक हो सकता है, जैनियों से अधिक सात्विक और कौन होगा? उनमें तो सब्जी भी कौन सी खानी है यहां तक के नियम है, मच्छर नहीं मार सकते, किसी भी जीव को हानि नहीं पहुंचानी है, उतने सात्विक लोग। और आप एक्सेस किसको दे रहे हैं? जब जैनियों ने मांगा ही नहीं एक्सेस, तो आप किसको दे रहे हैं अंत में एक्सेस? पियक्कड़ों को, वीकेंड पार्टी मनाने वालों को? हरिद्वार में क्या गंगा जी के किनारे में हुक्का नहीं पी रहे थे गांजा डाल के लौंडे? वो भी दुर्भाग्य से हरियाणा के ही थे, उनको कूट दिया था लोगों ने। तो क्या हमारे पास इस तरह के उदाहरण नहीं है? अब प्रश्न आता है कि ये किया क्यों गया, सरकार ने ऐसा क्यों किया, सरकारें ऐसा क्यों करती है? सरकार, और खास करके जो निकृष्ट सरकारें होती हैं, वह सोचती है कि पैसा कैसे बनाया जाए। और ऐसा नहीं है कि झारखंड सरकार के राजकोष में पैसा जाए, ना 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 ना, नेताओं का कभी भी वह उद्देश्य नहीं होता है। नेताओं का उद्देश्य होता है कि जब हम ये बनाएंगे, जब हम पारसनाथ की पहाड़ियों के विकास के मास्टर प्लान पर बात करेंगे, तो उसमें बहुत सारे पब्लिक एमिनिटीज, जन सुविधाओं के लिए अलग-अलग चीज़ें आएंगी। वहाँ होटल बनेगा, वो इको सेंसिटिव जोन है, तो उसको आप वहाँ पे होटल बनाएंगे तो जंगल में, जंगल की ज़मीन पे आप व्यापारिक और व्यावसायिक कार्य तो कर नहीं सकते हैं, तो फिर आप धीरे-धीरे उसको डीनोटिफाई करेंगे, वहाँ पे फिर उद्योगों का प्रवेश होगा। और कौन से उद्योग? मैन्युफैक्चरिंग नहीं, सर्विस सेक्टर के। तो फिर वहाँ बनाएगा कौन? आपके लोग बनाएंगे। वहाँ जब गाड़ियों के लिए आप हाईवे बना देंगे, सड़कों से जोड़ देंगे, पार्किंग का टेंडर किसको जाएगा? आपके लोगों को जाएगा। आप धर्मशालाएं बनवाओगे, उसमें भी धर्मशाला फ्री का तो बनवाओगे नहीं, जब तुम्हारा उद्देश्य ही यही है। एडवेंचर टूरिज्म हो गया, स्पोर्ट्स हो गया, हर तरह की चीजें।
वहाँ जब आप इस तरह का एक बना दोगे टूरिस्ट स्पॉट, जबकि वो एक मंदिर है, तो अंततः आपसे जुड़े लोगों को फायदा होगा। और हेमंत सोरेन जी वो तो लाभ के पद का शायद झेल भी रहे हैं, एक उन पे तो केस भी चल रहा है, तो वो तो एक प्राइम एग्जाम्पल है। उसके बाद के और एग्जाम्पल है यहाँ झारखंड में। झारखंड में भाजपा ने पहली बार पाँच साल की सरकार दी थी और उससे पहले आप देखें ऐसे ऐसे लोग बने हैं जो सड़क किनारे जो है चखना बेचा करते थे और वो बन गए मुख्यमंत्री, और फिर साढ़े चार हजार करोड़ का घोटाला करके मधु कोड़ा गायब हो गया। ऐसे ऐसे तो वहां मुख्यमंत्री बने हैं। तो डाउट होता है आपके इंटेंट पर, क्योंकि आप ऐतिहासिक तौर पर भ्रष्ट रहे हैं। आप पर, आपकी, आपकी पार्टी पर या उस क्षेत्र के जो भी नेता रहे हैं, कई ऐसे आपने प्रतिमान बनाए हैं जिसको देखकर किसी को भी डर लग जाएगा। और जैन समाज इसी कारण से डर में है, उनमें भय है कि ये हमारे पवित्रतम स्थल को इसी तरह से बर्बाद न कर दें। सबसे बड़ा प्रश्न है जो मैंने अपने इंट्रो में भी पूछा कि क्या जैनियों ने तुमसे जाकर पूछा था, क्या उसने मांगा था कि भाई हमें पहुंचने में बड़ा कष्ट हो रहा है, हमारे लिए तो आप रोपवे का ट्रॉली वहां पे चलवा दो, हमारे लिए आप मतलब जो है गाड़ी चली जाए उस तरह तो आप रोड बनवा दो, हमारे लिए हेलीपैड बनवा दो। नहीं बोला ना आपसे। आपने जिस समाज का मंदिर है उस समाज के लोगों से, उस समाज के किसी ट्रस्ट से जो उसका देखरेख करता हो, किसी से बात नहीं की। आपने चुपके से नोटिफिकेशन 2019 में आया था, अब जो है आपको तीन साल साढ़े तीन साल बीतने के बाद आपको ध्यान आया कि ऐसा कुछ किया जाए और फिर आप जो है उस राह पे जा रहे हैं। हालांकि यह भी समाचार है कि अब उसको अमेंड करने की सोच रही है सरकार। अच्छा है, अमेंड ना करो, उसको भूल जाओ। जैनी लोग जो हैं उनको उनके हाल पर छोड़ दो, वो अपना बना लेंगे। हमने देखा है जैनियों के कई पवित्र स्थल पे मैं गया हूँ और कथित तौर पर आठ आठ हजार साल पुराने मंदिर हैं, मतलब वो किसी और आकार में तब रहे होंगे, अभी भी है। पावापुरी आप जाइए, वहाँ पे है एक गांव का मंदिर, वहाँ पे बोलते हैं, वो है, वहाँ पे जाइए। यही सब किया गया था। तो एक जैन जो व्यक्ति हैं उन्होंने बताया कि वहाँ पे संभवतः bhagwan adinath के चरण चिन्ह थे और वहाँ पर भी इस तरह से ओपन किया गया था और वहाँ पे वो पैर को डैमेज करने पे आतुर थे लोग। वहाँ पे इस तरह की घटनाएं हो रही हैं तो उनका भयभीत होना वो लाजमी है, उनका उचित है कि वो भयभीत हो रहे हैं। और जब जैनियों ने पूछा नहीं था, ना ही उन्होंने कहा कि हमें इससे पैसे नहीं मिल रहे हैं भाई, तो आप क्यों उसमें घुस रहे हो? आप इसलिए घुस रहे हो कि जो भी मंदिर जहाँ पे भी है, एक तो वैसे भी बड़े मंदिर हिंदुओं के जो है वो आपके नियंत्रण में है ही। जो भी समाज जो इस तरह का अल्पसंख्यक है, कभी बोलता नहीं है, हिंसा नहीं करता, सड़कों पर खड़ी बसों और कारों को आग नहीं लगाता अपने डिमांड्स मनवाने के लिए, उसको आप इसी तरह से ट्रीट करते हैं। आप एज्यूम कर लेते हैं कि आप उन पर जो थोप देंगे वो मान लेंगे, और इसी कारण से उनसे बिना पूछे आपको लगा कि ये मंदिर भी एक मनी मेकिंग वेंचर है हमारे लिए, हम यहाँ से न सिर्फ मंदिर से बल्कि उसके आसपास जो है कुछ कुछ करके सैकड़ों करोड़ रुपए जो है आने वाले समय में कमा सकते हैं, इसलिए कर दो। और जैनी क्या बोलेंगे? जैनी बोलते कहाँ हैं बेचारे? तो आपने सबको उसी तरह से जैनियों को मौनी बाबा समझ के और इस तरह के डिसीजन जो है आपने ले लिए। अब जो एक फिर बहुत लोग, मैंने पहले भी कहा, इसी वीडियो के आरंभ में भी कहा कि इसे आप काशी या उज्जैन से जोड़कर मत देखिए कि वहाँ कॉरिडोर बना तो आप जो है आप कह रहे थे कि बड़ा सही कार्य हुआ है और यहाँ पे बन रहा है तो आप जो है दुखी हैं। पहली बात, काशी या उज्जैन जो है या फिर बाबा धाम हो गया, वो भी झारखंड में ही है, वहाँ पे कॉरिडोर नहीं बना रही है लोग, बाबा धाम में नहीं बनाएंगे क्योंकि उनकी क्षमता नहीं है कि वहाँ के लोकल पॉपुलेशन से ये लोग उलझ सकें। बाबा धाम अगर आप जाएंगे, ज्योतिर्लिंग है, वैद्यनाथ धाम उसको बोलते हैं, वहाँ पे छः फीट की सकड़ी सड़क है, मतलब जब आप चढ़ने लगते हैं पहाड़ पर तब, और उसमें आप मतलब गंदगी है, कोई मेंटेनेंस नहीं है। जब हाल ही में जब देवघर को मोदी जी ने कुछ कुछ फंड्स अलॉट किए हैं तब जाके वहाँ पे अलग अलग चीज़ें बन रही है, शायद एयरपोर्ट बन रहा है, एम्स भी बन रहा है, लेकिन उसके इतर मंदिर जाने के लिए, मंदिर का प्रांगण तो काफ़ी विशाल है, लेकिन उसका रास्ता उसको सही नहीं किया गया और वो पूरा एक सर्किट है, उस पर कई अलग अलग बाकी मंदिर हैं, बाकी सरोवर हैं, तालाब हैं, जिनकी ऐतिहासिकता जो है पौराणिक काल से है। उसको करो ना भाई, किसी ने नहीं रोका तुम्हें। काशी की आवश्यकता थी क्यों, क्योंकि वहां मंदिर इतना इतने छोटे जगह पर सीमित हो गया था कि वहां पे जो श्रद्धालु हैं वो उनको जाने में बहुत अधिक कष्ट होता था, जबकि वो मैदानी क्षेत्र में है, वो वहां जाने के लिए ही है कि लोग जितने अधिक लोग वहां आ सकें। लेकिन धीरे धीरे काल चलता रहा, समय बीतता गया और वहाँ पे लोगों ने किसी तरह से मंदिर की जो भूमि थी उसको हथियाकर वहाँ पे अपने मकान बना लिए। सरकार ने उनसे बातें की, हटवाया, जो भी है। अब एक वो एक अच्छी स्थिति में है। हाँ, उसका एक दूसरा जो है नकारात्मक पहलू यह भी है कि कई मंदिर जो छोटे-छोटे थे जिनको संरक्षित किया जा सकता था, उनको भी तोड़ दिया गया, उनको हटा दिया गया। वहाँ पे पीपल का एक बहुत पुराना वृक्ष था जिसको उखाड़ने की कोई आवश्यकता नहीं थी, उसको भी उखाड़ दिया गया। तो ये सब हुए हैं, लेकिन फिर भी ओवरऑल जो है वो, वो ठीक है। वो हिंदुओं की डिमांड थी इसलिए वो ऐसा किया गया, वो उचित है। लेकिन जैनियों ने आपसे मांगा नहीं। और फिर वो एक दुरूह दुष्कर मार्ग है, उसका पर्पस ही है उसके वहां होने का कि लोग जो है कष्ट लेते हुए वहां तक पहुंचे। दो तरह के कष्ट आप मानिए, वैसा नहीं कि भगवान चाहते हैं कि नहीं मेरा भक्त जो है एकदम बर्बाद हो जाए, पछड़ के पहुंचे। नहीं नहीं नहीं, आप इस कष्ट को प्रायश्चित से जोड़कर देखिए कि आप जब देवता तक पहुंचना भी चाहते हैं, भगवान तक पहुंचना भी चाहते हैं, तो आप यह मानते हैं, भले आपको आपके संज्ञान में हो कि मैंने कोई पाप नहीं किया है, मुझसे कोई गलती नहीं हुई जो मुझे याद हो, फिर भी आप यह मानकर चलते हैं कि यह मानव शरीर जो है इससे कई गलतियां होती हैं, मैंने किसी पर जोर से बोल दिया होगा, हम चलते हैं तो कोई जीव मेरे पैरों तले जो है रौंद दिया गया होगा, मर गया होगा। कई संभावनाएं होती हैं और उन सबको मानते हुए जो है एक भक्त जो है ऊपर तक जाता है, भगवान तक मिलने जाता है। और इस कारण से उसे भौतिक रूप में भी कष्ट होता है, मानसिक कष्ट भी होता है, लेकिन भावनात्मक उसे प्लेजर मिलता है, आनंद की अनुभूति होती है, क्योंकि वह अपने भगवान से मिलने जा रहा है। तो उसका लक्ष्य अलग है अपने भगवान तक पहुंचने का। काशी में या उज्जैन में या अन्य जगहों पे जो एक्सेसिबल हैं, जो सहज रूप से उपलब्ध हैं वैसे जगह, वहां तक जाना, उसके जाने के पीछे का लक्ष्य अलग होता है। वो भगवान का अभिषेक करना होता है, भगवान पे बेलपत्र चढ़ाना होता है, या देवी देवता जो भी हैं, जो एक्सेसिबल हैं, वो चाहते हैं कि भक्त हम तक आए। उसका एक अलग पर्पस है, इस मंदिर का अलग पर्पस है। सारे मंदिर एक तरह के नहीं होते। सबरीमाला या शनि शिंगणापुर को आप एक तरह से नहीं देख सकते। हर एक मंदिर में एक देवता उनकी या देवी की प्राण प्रतिष्ठा की जाती है। वो मंदिर उनका आवास स्थल हो जाता है, उसमें उनका एक अंश आ जाता है। तो वो यह तय करेंगे कि मेरे घर में, मेरे मंदिर में किसका प्रवेश हो, उसका आचरण क्या होना चाहिए, उसका तरीका क्या होना चाहिए, वो कैसे आएगा, कितने दिन का उपवास करेगा, कौन सा मंत्र जपेगा, सब कुछ कोडिफाइड है।
और लोग यह मानते हैं, जिनकी आस्था होगी वो मानेंगे और जिनकी आस्था नहीं होगी वो इसे पर्यटन स्थल मानकर आएंगे। तो हमारी समस्या उन वीकेंड गेट अवे वालों से है, हमारी समस्या केदारनाथ को हिल स्टेशन समझने वालों से है, हमारी समस्या किसी भी ऐसे धाम को बियर कैंस की उसके समूह में, उसके ढेर में बदलने से है। तो आप जो है इसको और उसको, पारसनाथ को और काशी कॉरिडोर या उज्जैन को आप इक्वेट नहीं कर सकते, उसको इस तरह से नहीं देखना चाहिए, क्योंकि हर मंदिर की प्रकृति, हर मंदिर की सोच, उसके बनाने का कारण, उससे होने वाले लाभ सब अलग-अलग हैं। और वो ऐसा भी नहीं है कि वो गायब है, किसी को पता नहीं है, सबको पता है। और इसी कारण से हर व्यक्ति जो जानता है वह उसी स्वरूप में, उसी तरीके से, उन्हीं नियमों को मानते हुए वहां तक पहुंचता है। अब एक प्रश्न आता है, सुविधा और पवित्रता में क्या ऊपर है, किसको तरजीह दी जाए? पर्यटन और धार्मिकता में कौन ऊपर है? मंदिरों को जब एक सामान्य हिंदू परिवार के दृष्टिकोण से हम देखते हैं तो आप और हम जब अपने परिजनों से बात करते हैं तो माता-पिता बोलेंगे कि हमें चार धाम घुमा देना जब हम बुजुर्ग हो जाएंगे, जब तुम बड़े हो जाओगे तो। या फिर किसी का होता है शिव भक्त हैं तो उन्हें जो है ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने होते हैं कि हमें रामेश्वरम ले चलना। अब विष्णु भक्त है तो भगवान राम की जन्मस्थली जो है वो बोलते हैं अयोध्या जी हमें जाना है। किसी को काशी जाना होता है। सबके अपने अपने होते हैं। कभी भी किसी से आपने नहीं सुना होगा कि वहां जाकर हम फोटो खिंचाएंगे, होटल में रहेंगे, ऐश करेंगे। ऐसा नहीं होता है, कोई हिंदू परिवार ऐसा नहीं करता है। ये जो आप जब एक्सेसिबल बनाते हैं मंदिर के, आपने दो फंक्शंस जो डिफाइन कर दिए हैं कि एक फंक्शन जो है भक्तों वाला है, धार्मिकता वाला है, जिसमें भक्त श्रद्धालु जो है, धर्मावलंबी जो है वहां पे जाएंगे, अपने देवता हैं, अपनी देवी माता हैं, पार्वती जी हैं, दुर्गा जी हैं, काली जी हैं, सरस्वती माता हैं, लक्ष्मी जी हैं, सीता माता हैं, जो भी हैं, या शक्ति के जितने शक्तिपीठ हैं हमारे, वहाँ पे जाते हैं, ज्योतिर्लिंगों पे जाते हैं, अलग-अलग धामों में जाते हैं। तो वहाँ जाकर हम जो है भगवान के दर्शन करेंगे। किसी को दर्शन मात्र से एक आनंद की अनुभूति होती है, कोई वहाँ मंत्र जपते हैं तब उन्हें आनंद मिलता है। किसी को उस क्षेत्र मात्र में हो जाने से अगर उन, उनका, उनकी आध्यात्मिकता या उनका जो भी उनका भगवान से जुड़ाव उस तरह का है तो वो उस क्षेत्र मात्र में जाते हैं तो उनको उस तरह के अनुभव होते हैं। और कई बार कोई भी अनुभव नहीं होता है, फिर भी हम हिंदू हैं, वो हमारे देवता हैं, वो जगन्नाथ जी हैं, वो शिव जी हैं, वो केदारनाथ जी हैं, बद्रीनाथ जी हैं, द्वारकाधीश हैं। हम वहाँ जाते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे अस्तित्व का कारण वही देवता है, उन्होंने ही ब्रह्मांड की संरचना की है।
उनके ही होने से, उनके ही अनुमति से यह ब्रह्मांड चलायमान है। हमारा जन्म होता है, हमारा मरण होता है, हमें मोक्ष मिलता है। हम इस कारण जाते हैं, भले हमें वहां कोई एक अलौकिक अनुभूति हो या ना हो। और दूसरा जो इसका फंक्शन होता है वो पर्यटन का होता है। पर्यटन वाले अब जो है, क्योंकि एक पीढ़ी जो हमारी पीढ़ी है और उसके बाद वाली जो पीढ़ी है, उसके लिए अपने निजी जीवन को, वैयक्तिक जीवन को सार्वजनिक करना और फिर वहां से फीडबैक पाना कि यार तू, तू यार केदारनाथ गया था ब्रो, चलते हैं ब्रो। हम क्या करते हैं कि गाड़ी उठाते हैं और बियर के कैरेट जो है कार्टून भर लेते हैं और चलते हैं कि चलो यार चलते हैं ब्रो, केदारनाथ चलते हैं ब्रो। और उसमें पूरी राह पीते हुए जाएंगे, नशे में पहुंचेंगे, बर्फ पड़ रही है, शर्ट में फोटो खिंचा रहे हैं या जो भी उनको करना है, उनके लिए यह एक उपलब्धि हो जाती है कि हम वहां गए थे। अब देखिए, ऐसा नहीं है कि उनको यह पता नहीं है कि वो जो कर रहे हैं वो पाप है। मतलब ठीक है, आप आ, हम इसमें नहीं जाना चाहते हैं कि दारू पीना पाप है कि नहीं, गांजा पीना पाप है कि नहीं, लेकिन हम इस पर तो सहमत हो ही सकते हैं कि जब आप भगवान के स्थल पे जा रहे हो, मंदिर में जा रहे हो, धाम में जा रहे हो, तब आपको यह सब कार्य करते हुए नहीं जाना चाहिए। आप में एक सात्विकता होनी चाहिए। नहीं, आप जानते हैं यह बात, लेकिन स्वयं को आप दिलासा देते हैं कि अरे भगवान शिव जी पे तो दारू चढ़ता है यार, गांजा चढ़ता है यार, तो वो थोड़े ना बुरा मानेंगे यार। आप अपने पाप का हिस्सा शिव जी पर, उन पे बिल फाड़ देते हो कि यार शिव जी के यहाँ तो सब चलता है यार। नहीं भाई, नहीं चलता है सब कुछ। तो जो भी है, तो ये जो पर्यटन वाला हिस्सा है मंदिरों को लेकर के, वह इतना हावी होता जा रहा है क्योंकि उससे पैसे बनते हैं, उससे उस क्षेत्र की इकोनॉमी डेवलप होती है, और जब अर्थव्यवस्था सुधरेगी तो रेवेन्यू जनरेट होगा, रेवेन्यू जनरेट होगा तो टैक्सेज आएंगे, टैक्स कहाँ जाएगा अंततः? टैक्स सरकार के पास जाएगा, और आपने जिनको इनेबल किया है टेंडर के माध्यम से वहां अलग-अलग प्रतिष्ठान बनाने के लिए, दुकानें खोलने के लिए, पार्किंग लगाने के लिए, तो वो सब, उसका भी तो पैसा, उसका भी तो किकबैक एक, एक तरह से आप तक पहुंचेगा। तो ये पर्पस जो होता है, तो इस तरह का जब टूरिज्म आप पे हावी होने लगेगा, आपके रिलीजियोसिटी पर या धार्मिकता पर, तब उस जगह की पवित्रता जो है वो भंग होती है और वह क्षीण होने लगती है धीरे धीरे। क्यों?
क्योंकि कोई भी श्रद्धालु, आप सोचिए कि आपके माता पिता एक टैक्सी में बैठे हैं या शेयरिंग वाला जो चलता है जिसमें सात आठ दस लोग बैठ सकते हैं, जीप में है, किसी चीज़ में आप बैठे हुए हैं, और उसमें आप जा रहे हैं केदारनाथ देहरादून से होते हुए या जो भी रास्ते से आप जा रहे हैं, और उसमें चार हुड़दंगी नवयुवक मिल जाएं आपको जो बियर का कैन हाथ में लिए हुए हैं और माँ बहन की गालियां देते हुए जा रहे हैं, तो क्या आप वहां जा करके और जब लौटेंगे तो दूसरों को आप बोलेंगे कि वहां जाना चाहिए? आपका तो अनुभव यह रहेगा ना कि ठीक है, हम यार भगवान तक तो पहुंच गए, लेकिन रास्ते में यार इस तरह के लोग भी आने लगे, वहां इसी तरह के लोग अधिक आने लगे। तो उससे क्या होगा कि श्रद्धालु जो है उनका जाना कम होने लगेगा, और ये जो यो ब्रो वाला जो है, ये कुल प्रजाति जो है उसके जाने की अधिकता हो जाएगी, वो पहुंचने लगेंगे। तो स्वयं ही नकारात्मक जब ऊपर उठने लगेगा तो सकारात्मकता या धार्मिकता उसका वो गौण होने लगते हैं, वो उसका क्षरण होने लगता है, और इससे धर्म को सामूहिक तौर पर एक क्षति पहुंचती है जो अपूरणीय होती है। इसी कारण ऐसे जो भी निर्णय होते हैं उनका विरोध करना आवश्यक होता है। तो जैसा कि मैंने पहला ही वाक्य कहा था कि धर्म एक गंभीर विषय है, इसे आप ये जिप लाइनिंग में और बंजी जंपिंग में और लेट नाइट आउट्स में, इसमें जो है इसके समीप लाकर दोनों को एक, एक फ्यूजन क्रिएट करने के चक्कर में आप जो है मंदिरों की धार्मिकता को गौण कर रहे हैं, वो आपको दिखता नहीं है, या पैसों के लोभ में ऐसे लोग, ऐसे नेता जो है अंधे हो चुके हैं कि जानबूझकर देखना नहीं चाहते। सुविधा के नाम पे हमने देखा है हरिद्वार में, ऋषिकेश में गंगा किनारे बियर भी लोग पी रहे हैं, वहाँ पे गांजा भी पी रहे हैं, हुक्का भी पी रहे हैं। पहले होता था कि ऋषिकेश में वैसे तटों पे जाते थे जहाँ पे घाट प्रॉपर नहीं बने हुए, उस जगह पे नहीं जाते थे पहले। मतलब गंगा जी बह रही हैं, आप होटल से बाहर आए या कहीं गए, उधर बालू है, पत्थर है, वैसे किनारे पे जाते थे और रात में जो है दारू पी रहे हैं। वो भी गलत ही है, वो भी उचित नहीं है। और वो क्या हुआ कि उनका मन बढ़ते बढ़ते वो जो है अब वहाँ पे पहुँच गए जहाँ पे धर्मावलंबी जो है, श्रद्धालु जो है, भक्त जो है, वो वहाँ पे गंगा जी में नहा रहे हैं, स्नान कर रहे हैं। तो यही होता है कि सुविधाएं जब इतनी कर दोगे और तुम्हें इसका कोई भान ही नहीं रहेगा कि इसके साइड इफेक्ट्स क्या हो सकते हैं, तब जो है आप इस तरह के उदाहरण आपको जो है हर रोज दृष्टिगोचर होंगे। और तब वही होता है कि फिर एक धार्मिक लोगों का समूह आएगा, उनको कूट देगा, जैसा कि हुआ भी था हरिद्वार या ऋषिकेश में।
उनको मारा पीटा तब जाके वो वहां से हटे। फिर जैसा कि मैंने पहले कहा कि हर मंदिर का एक पर्पस होता है, हर मंदिर के किसी एक निश्चित जगह पर होने का एक लक्ष्य होता है, उद्देश्य होता है। उनको आगम शास्त्रों के अनुसार बनाया गया है। वो किस पत्थर से बने हैं, उसकी प्रकृति कैसी है, वो किस जगह पे है, वहां पर जो बाकी एलिमेंट्स हैं वो किस तरह से एक दूसरे से इंटरैक्ट करते हैं, ये सब जानकर, समझकर, बूझकर उन्हें बनाया जाता है। मैंने कहा कि कुछ मंदिर सहज प्राप्य होते हैं जहां आप जा सकते हैं। आपके गांव का मंदिर है, वो तो किसी पर्वत शिखर पर नहीं है ना, वहां आप रोज जा सकते हैं। काशी में है, देवघर का मैंने आ, नाम लिया, या अन्य आपके आसपास जितने भी होंगे, आप राजगीर चले जाओ, जगह जगह पे जहां पे भी हिंदुओं के मंदिर हैं, जगन्नाथ पुरी हो गया, वहां पे जाओ। तो इन सब जगहों पे सहज प्राप्य मंदिर है, वहां पे आप जा सकते हैं। वहां विधर्मी भी जाते हैं, जिनका धार्मिकता से कोई लेना देना नहीं होता, उन्हें भी मनाही नहीं है। लेकिन हर मंदिर हर एक व्यक्ति के लिए नहीं हो सकता। अगर मंदिर के कुछ नियम हैं तो उसे हमें मानना चाहिए, क्योंकि वो मंदिर या वो देवता या उनके धर्म ग्रंथ या उनके द्वारा बोले गए शब्द या उनकी प्राण प्रतिष्ठा हमारे आपके कई जन्मों के पूर्व के हैं। तो आपको यह घमंड नहीं होना चाहिए, इस तरह का अभिमान नहीं होना चाहिए आप में कि यार बना है हमारे लिए ही तो है तो हम क्यों नहीं जाएंगे। नहीं, आप इन गूढ़ बातों को समझने की चेष्टा कीजिए, तब आपके मन में इस तरह के उलूल जुल जुलूल प्रश्न नहीं आएंगे कि फिर तो सब मंदिर को बंद कर देना चाहिए। मंदिर दारू पीने के लिए नहीं होता है, लेट्स गेट दैट क्लियर. मंदिर पर्यटन के स्थल नहीं है। वहां आप जाके ठीक है फोटो खींच लिए, लेकिन उसकी प्रकृति जो है बदल नहीं जाती आपके कैमरा हाथ में ले लेने से। होटलों की बाढ़ आ जाने से, वहां एक पूरा मार्केट सिस्टम क्रिएट कर देने से, उससे मंदिर का उसका मूल तत्व, उसकी मूल भावना वहां मंदिर के होने का वह बदल नहीं जाता। वो आपने वो लुटकुन झुनझुन लगाए हैं, वो मंदिर ने नहीं कहा था एक दिन सपने में आए। आज तक सुना है कभी किसी पुजारी ने कहा होगा कि भगवान हमारे सपने में आए और बोले कि वहां तीन होटल खुलवा देना? कभी ऐसा नहीं होता। तो आपको उसका सम्मान करना चाहिए कि वो मंदिर किसका है और वहां जाने वाले लोग क्या आपसे बोल रहे हैं।
कुछ तो कारण रहे होंगे ना, कुछ तो कारण रहे होंगे कि कुछ मंदिर इतने दुर्गम हैं, कहीं एक जगह खोज कर बनाए गए, कुछ तो सोचा होगा ना। क्या आपको लगता है कि केदारनाथ में या उत्तराखंड के जो भी बर्फीले इलाके हैं या कैलाश चले जाइए आप, वहां पर मंदिर बन, मतलब उस समय में उनको नहीं पता होगा कि यहाँ बर्फ पड़ती है कि नहीं, ये कितना अ, मतलब सहज प्राप्य नहीं है, यह पता होगा ना जिन्होंने मंदिर बनाया होगा, फिर भी वहां पे बनाया क्यों? कोई तो पर्पस रहा होगा ना। आप या मैं आज उसे समझ नहीं सकते हैं तो कम से कम बेनिफिट ऑफ डाउट तो उनको दीजिए कि नहीं नहीं था यार तो हम जो है एकदम एट लेन हाईवे बना देंगे वहां पे और एकदम मंदिर के दरवाजे तक हम सटा देंगे वहां पे। भाई आपको बनाना है कहीं और बना लो, जहां पे ऑलरेडी हाईवे बने हुए हैं और जहां लोग आ जा सकते हैं, जहां पॉपुलेशन डेंसिटी उस तरह की है। तुम क्यों इन जगहों को, इनकी ऊर्जा को छेड़ रहे हो और इनकी ऊर्जा का क्षरण करने पे एकदम आतुर हो? अंत में मैं यही कहना चाहूंगा कि आपके पास अगर पैसे नहीं है तो उद्योगों का विकास कीजिए। और झारखंड अगर कहे कि पैसे नहीं उनके पास, भाई डूब मरना चाहिए। मतलब मिनरल के हिसाब से दुनिया का सबसे रिच स्टेट माना जाता है। इतने ज़्यादा वहाँ पर खनन करके आप खान है और अलग-अलग तत्व वहाँ पे मिलते हैं। आपके यहाँ औद्योगिक ज़िले हैं, छोटे मोटे, मतलब दो चार फैक्ट्री नहीं, बोकारो है, जमशेदपुर है, रांची है, धनबाद है, डालमिया नगर है, मतलब आप नाम ले लो, सबसे अधिक इंडस्ट्रीज उन्हीं इलाकों में है। उसका विस्तार करो ना। क्यों यह लूटपाट के उद्देश्य से मंदिरों को क्यों छेड़ना चाहते हो? आपका हित है जल, जंगल, जमीन। जंगल को बचाओ, जो जैसे हैं उन्हें वैसे रहने दो। इको पार्क बनाना है बनाओ ना कहीं और जाके भाई, झील खोद दो, बंजी जंपिंग करवाओ, पहाड़ से जलप्रपात उतार दो, जो करना है करो, लेकिन मंदिरों को वैसे ही रहने दो। और जैन धर्मावलंबियों से मैं अपने सारे दर्शकों के प्रतिनिधि के तौर पर यह कहना चाहता हूं कि हम आपके साथ हैं इस लड़ाई में, और हम आपके लिए अपनी ध्वनि जो है तीव्र करते रहेंगे। हम लगातार इस पर बोलते रहेंगे, लिखते रहेंगे, जब तक कि आपकी मांग पूरी नहीं हो जाती और आपके धार्मिक स्थलों को यथावत जैसे आप चाहते हैं वैसे छोड़ ना दिया जाए। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें अवश्य बताएं। आपको भी लगता है कि कुछ वैसे विषय हैं जिस पर मुझे बोलना चाहिए तो आप कमेंट के माध्यम से हमें बता सकते हैं। लाइक करें, शेयर करें, व्हाट्सएप में जहां भी इसे फैलाना चाहते हैं, जैसे भी आप स्वतंत्र हैं, इसके क्लिप्स बनाकर आप अलग-अलग माध्यमों पर रख सकते हैं। हमारा सहयोग करना चाहते हैं तो इन नंबरों के माध्यम से कर सकते हैं। जुड़ने के लिए बहुत-बहुत आभार आपका। नमस्कार।